वहीं इंदौर में तेंदुए का Rescue Operation किया गया, अभी भी और जारी है ऑपरेशन। ग्रामीण क्षेत्र में घूम रही है मादा तेंदुआ। सी सी टी वी कैमरे में इसकी तस्वीरें कैद हुई। वन विभाग द्वारा दो से तीन पिंजरे लगाए गए हैं तेंदुए को पकड़ने के लिए। ग्रामीण क्षेत्र में तेंदुए को लेकर रहवासियों में डर का माहौल है, भय का माहौल है। रात में घर से निकलना बंद कर दिया है ग्रामीणों ने। क्षेत्र के रहवासियों ने नेनोद क्षेत्र के समर्थन समर्थ कॉलोनी के सी सी टी वी सामने आए हैं। वन विभाग की टीम Rescue Operation में जुटी हुई है। सी एम डॉक्टर मोहन यादव के अखंड भारत वाले बयान पर पाकिस्तान में हड़कंप मच गया। पाकिस्तान विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने बयान जारी कर विरोध जताया। सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने कहा था कि भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा पाकिस्तान के बचे हुए हिस्से को भारत में मिलाने की ओर पहला कदम है। तो मध्य प्रदेश के सी एम डॉक्टर मोहन यादव के इस बयान पर अब विवाद शुरू हो चुका है। पाकिस्तान के विदेश मंत्रालय की तरफ से एक बयान जारी हुआ जिसमें विरोध जताया गया है। प्रेस रिलीज में विरोध जताया गया और सी एम डॉक्टर मोहन यादव ने कहा था कि भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा पाकिस्तान के बचे हुए हिस्से को भारत में मिलाने की ओर पहला कदम। और इसी बयान को लेकर पाकिस्तान ने आपत्ति जाहिर की। तो सी एम डॉक्टर मोहन यादव के इस बयान पर पाकिस्तान।
हमारे हाथ से सिंध का जाना, उसी प्रकार से जो सैतालीस में हमारे हाथ से सिंध का जाना हुआ, पंजाब का बटना हुआ, पाकिस्तान का बनना हुआ, हिंदुस्तान को खंडित होना हुआ। परमात्मा करेगा आज नहीं तो कल हम वापस देश एक करेंगे, अखंड भारत फिर बनाएंगे। वो सिंध, पंजाब, बल्कि अफगानिस्तान तक हमारा वापस भारत वही बने। हमारी सबकी कामना परमात्मा ननकाना साहब हमारी आंखों के सामने हो, ये समय हमारे सामने आए। हम सब आज के अवसर पर भगवान राम के मंदिर का बनना ये हमारे लिए निश्चित रूप से अखंड भारत की दिशा में एक बड़ा कदम हो, ये परमात्मा की इच्छा है।